ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है wastedisposal. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर का अगला topic, that is wastedisposal. अब एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर में हमने बहुत सारे टॉपिक कर चुके हैं, जैसे वाटर वाले पार्ट में safe water, problem habitation, sources of water, shallow well, deep well में difference, sanitary well, water pollution, उसके indicators, diseases of water, water borne disease, water wash disease, water based disease, water related disease, purification of water, large scale small scale पे देखा था। फिर लार्ज स्केल की बात करें तो slow sand filter, vital layer, rapid sand filter, दोनों के बीच में डिफरेंस। फिर methods of disinfection of water देखा था, जिसमें हमने क्लोरिनेशन, ओजोनेशन, मेम्ब्रेन प्रोसेस देखा था। फिर house hold purification of water देखा था या स्मॉल स्केल पे प्योरिफिकेशन ऑफ वाटर देखा था। उसी के तहत steps of disinfection of well भी देखा था, जिसके अंदर हमने double pot methods, Horrocks apparatus देखा था। इनफैक्ट हमने हॉरॉक्स अपरेटस का न्यूमेरिकल भी सॉल्व किया था। फिर हार्डनेस ऑफ वाटर पढ़ा था, वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स, जिसमें माइक्रोबायोलॉजिकल एस्पेक्ट, सीटियोलॉजिकल एस्पेक्ट, ये सब देखे थे। फिर वाटर हार्वेस्टिंग देखा था और स्विमिंग पूल सैनिटेशन देखा था। ये सब तो वाटर वाले पार्ट में देखा था। फिर अगर हम एयर वाले पार्ट में आए तो हमने कंफर्ट जोन या मैकार्डल्स मैक्सिमम अलाउेबल स्वेट रेट देखा था, एयर टेम्परेचर देखा था, air humidity, cooling power of air, air pollution, उसके इंडिकेटर्स, मॉनिटरिंग और प्रिवेंशन। फिर हमने ग्रीन हाउस इफेक्ट देखा, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में पढ़ा। ये सब कुछ हमने एयर वाले पार्ट में पढ़ा। फिर हाउसिंग से रिलेटेड में हमने पहले वेंटिलेशन देखा था, उसमें अलग अलग टाइप्स ऑफ वेंटिलेशन में प्लेनम वेंटिलेशन देखा था। फिर नॉइज वाले पार्ट की बात करें तो हमने नॉइज या नॉइज पॉल्यूशन देखा था। रेडिएशन वाले पार्ट में रेडिएशन हजार्ड्स देखे थे। लाइट के अंदर हमने लाइट, उसकी यूनिट्स वगैरह देखी थी। हाउसिंग के बात करें तो हमने housing standards of India rural और अर्बन में देखा था। फिर हमने ओवर क्राउडिंग क्या होती है, उसके क्राइटेरियाज क्या होते हैं, वो देखा था। ठीक, तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आपको चैनल की प्लेलिस्ट खोलेंगे तो उसमें एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाले प्लेलिस्ट के अंदर आपको ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा आज का topic, that is wastedisposal. अब भाई wastedisposal क्या होता है? wastedisposal का मतलब क्या है? जो भी कचरा वगैरह निकल रहा है उसको कैसे डिस्पोज ऑफ करना है, दैट इज आपका wastedisposal. ठीक, तब wastedisposal में सबसे पहली चीज जो हमारे जहन में आती है वो है वेस्ट कितने तरह के होते हैं। वेस्ट कितने तरह के होते हैं, तो उसमें मुख्यतः अगर आप बात करो ना तो चार तरह के होते हैं, that is refuse, Sewage, sullage और litter, ये चार तरह के मुख्यतः आपके पास वेस्ट होते हैं। Refuse, Sewage, sullage और litter. क्या क्या होते हैं इनको हम समझेंगे बाद में अच्छे से, अभी सिर्फ नाम, ठीक है। अब refuse भी मुख्यतः तीन तरह के होते हैं। अगर हम बात करें तो आ, पहले तो refuse स्ट्रीट से भी निकल सकता है, यानी कि रोड में भी मिल सकता है आपको, मार्केट से भी निकल सकता है और घरों से भी refuse निकल सकता है। पर ये जो घरों से निकलने वाला refuse होता है ये मुख्यतः तीन तरह का होता है, ऐश, rubbish और garbage. ये हम समझेंगे ऐश क्या होता है, rubbish क्या होता है, garbage. अभी सिर्फ नाम कि भैया refuse या तो स्ट्रीट refuse हो सकता है, मार्केट refuse हो सकता है, डोमेस्टिक refuse. डोमेस्टिक refuse जो होता है वो तीन तरह का हो सकता है, ऐश, rubbish और garbage, ठीक। उसके बाद Sewage, तो Sewage तो ठीक है, Sewage को नापने के लिए हम मुख्यतः तीन चीजों का इस्तेमाल करते हैं, biological oxygen demand, chemical oxygen demand और सस्पेंडेड सॉलिड्स। ये भी हम समझेंगे क्या होता है, अभी सिर्फ नाम। उसके बाद आता है sullage और litter, ठीक। इन जनरल refuse जो होता है वो सॉलिड वेस्ट होता है, Sewage और sullage जो होता है वो लिक्विड वेस्ट होता है। फर्क सिर्फ इतना है, Sewage में एक्सक्रीटा होता है, sullage में एक्सक्रीटा नहीं होता है, दोनों ही लिक्विड वेस्ट होते हैं। Litter का मतलब गलत तरह से फेंका हुआ कचरा और refuse का मतलब तो सॉलिड वेस्ट होता है। और सॉलिड वेस्ट जो है वो तीन तरह का हो सकता है, ऐश, rubbish और garbage. समझ गए? तो पहले तो हमको टाइप्स ऑफ वेस्ट में सिर्फ नाम पता होना चाहिए, refuse, Sewage, sullage और litter. ओके, तो अब हम समझेंगे कि भैया इनके मतलब क्या होते हैं। तो पहले आएगा हमारा refuse. Refuse में हमने क्या समझा था, refuse जो होता है वो सॉलिड वेस्ट होता है, जो अब तीन में से कहीं से भी निकल सकता है, या तो सड़कों से निकल सकता है that is street, या तो बाजार से या मार्केट से निकल सकता है, या फिर घरों से निकल सकता है that is domestic refuse. ठीक, अब एक चीज याद रखना, जो ह्यूमन एक्सक्रीटा, ह्यूमन एक्सक्रीटा या जिसको हम नाइट सॉइल भी कहते हैं, वो सॉलिड वेस्ट में नहीं आता है। ठीक है, इसको बहुत अच्छे से याद रखना है। इस पे एमसीक्यू आया हुआ है कि भैया जो ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है that is potty, या जिसको हम नाइट सॉइल भी कहते हैं, वो सॉलिड वेस्ट के अंदर नहीं आता है, ये याद रखना। ठीक, उसके बाद अगर हम बात करें डिफ्यूज, डोमेस्टिक refuse जो होते हैं वो कितने तरह के होते हैं, तो घरों से निकलने वाला कचरा जो होता है मुख्यतः सॉलिड कचरा, याद रखना, घरों से निकलने वाला सॉलिड कचरा जो होता है वो मुख्यतः तीन तरह का होता है। वो तीन तरह कौन कौन सी होती हैं? ऐश, rubbish और garbage. अब ऐश का मतलब क्या होता है? ऐश का मतलब वो ऐश नहीं, हिंदी वाला ऐश नहीं कि अय्याशी कर रहे हो, ऐश चल रही है भाई की, वो वाला ऐश नहीं, इंग्लिश वाला ऐश है। दैट इज जो कुछ भी जलाने से निकलने वाली राख जो होती है, ठीक है। ये देखो, जब कुछ जलाते हो और जो राख निकलती है उसको कहते हैं ऐश। पता है हमको, पता है कि आपको पता है, फिर भी पढ़ाना पड़ता है। तो ऐश जो होता है वो घरों में किसी से भी निकल सकता है, या तो कुकिंग जहाँ पे स्मोकलेस चूल्हे नहीं होते हैं, लकड़ियों का इस्तेमाल होता है एज अ फ्यूल खाना बनाने के लिए, वहां पे निकल सकती है, या हीटिंग में जहाँ पे आपके पास हीटर नहीं होते हैं या ब्लोअर नहीं होते हैं तो आप लकड़ी जलाते हो या कोयला जलाते हो घरों को गर्म रखने के लिए, तो वहां पे आपको क्या निकलती है, राख निकलती है, जिसको कहते हैं ऐश, जो कि सॉलिड वेस्ट के तहत आती है डोमेस्टिक refuse में, ठीक। तो पहली तो हो गई ऐश। सेकंड होता है rubbish. Rubbish का मतलब होता है घरों से निकलने वाला कचरा, जैसे कि, अ, कागज, कपड़े, कांच, मेटल, धूल। तो वही लिखा है यहाँ पे देखो, paper, clothes, glass, metal, woods, dust. तो ये सारी चीजें जो घरों से निकलती हैं, जैसे कि कागज, कपड़े, कांच, आ, मेटल, लकड़ी या धूल, ये सभी कुछ rubbish में आता है, जो कि एक तरह से डोमेस्टिक refuse का टाइप है। उसके बाद तीसरे तरह का सॉलिड वेस्ट जो घरों से निकलता है वो होता है garbage. Garbage का मतलब होता है वो सारा सॉलिड वेस्ट या फूड वेस्ट जो किचन से निकलता है। समझ गए? अब किचन में तुमने खाना बनाया तो सब्जियां निकली, आ, सब्जियों के छिलके निकले, फलों के छिलके निकले, सब्जियों की डंठल वगैरह निकली, तो ये सब किचन से निकलने वाला फूड वेस्ट जो होता है उसको कहते हैं garbage. तो कुछ इस तरह से दिखता है आपका garbage, कुछ इस तरह से दिखता है आपका rubbish, मतलब पन्नियां, कपड़े, कागज, कांच, धूल, और कुछ इस तरह से दिखता है आपका ऐश। तो समझ गए? ये तीन चीजें refuse के अंदर याद रखना, ऐश, rubbish और garbage. ठीक। अब एक चीज जो आपको याद रखनी है वो है rubbish और garbage में आप बहुत कंफ्यूज होते हो, कभी rubbish को garbage बोल देते हो, garbage को rubbish बोल देते हो, तो इसको याद कैसे करेंगे? तो भाई देखो, garbage को कैसे याद करेंगे? G for garbage, in fact G for garden भी होता है, और गार्डन से क्या निकलती हैं? सब्जियां निकलती हैं, यानी कि वेजीज निकलती हैं या फ्रूट्स निकलते हैं, ठीक है। तो ये जाते हैं किचन में, फिर किचन से जो कचरा निकलता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं garbage, है ना। तो कैसे याद करेंगे? G for garbage, G for garden, garden से सब्जियां आएंगी किचन में और किचन से निकलेगा garbage. समझ गए? फिर से बताता हूं, जी फॉर, जी फॉर होता है गार्डन। गार्डन से सब्जियां निकलेंगी तो कहाँ जाएंगी? के फॉर किचन में। और किचन से जो कचरा निकलेगा इन्हीं सब्जियों का, वो होता है जी फॉर garbage. तो G for garbage, G for garden याद रहेगा अगर, तो आपको याद रहेगा गार्डन से निकलने वाली सब्जियों से जो कचरा निकलता है किचन से उसको कहते हैं garbage. याद रहेगा? तो ऐसे याद करोगे तो आपको हमेशा याद रहेगा। अब अगला होता है rubbish. इसको कैसे याद करेंगे? तो इसको याद करने के लिए ना मेरे को तो मेरा बचपन याद आता है। बचपन में जब हम छोटे होते थे, मतलब हम नहीं, हम सभी छोटे होते हैं बचपन में, तो बचपन में जब छोटे होते थे ना, सुबह सुबह घर में मतलब बाई जी वगैरह आती थी, वो घर को एकदम साफ सुथरा करके जाती थी, एकदम बढ़िया चमचमाता हुआ घर। मम्मा भी हॉस्पिटल चली जाती थी। अब हम दोनों तो स्कूल जाते थे, स्कूल से जल्दी आ जाते थे, मम्मी तो आराम से दोपहर में आती थी, हम जल्दी आ जाते थे स्कूल से। अब आने के बाद दोनों भाइयों ने मिलके घर में जो कचरा किया, पन्नियां फैली हुई हैं, कपड़े फैले हुए हैं, कागज फैले हुए हैं, और फिर घर में आती थी मम्मी। अब मम्मी जब घर में आती थी और देखती थी भाई साहब ये क्या है, और जो चिल्लाती थी, और जब चिल्लाती थी तो क्या बोलती थी मम्मा, क्या बोलती थी? What rubbish is this. तो हमको तो समझ में ही नहीं आता था मम्मी बोल क्या रही है, what rubbish is this, कैसा कचरा फैला के रखा है। हम दोनों की तो भाई ऐसी लुप लुप होती थी, हम जाके अपने कमरे में पढ़ने बैठ जाते थे, बोले भाई बहुत सुटाई होनी है, चुपचाप अंदर घुस जाओ। और मम्मी गुस्से में ही सही सब साफ करने लगती है, what rubbish is this, what rubbish is this, what rubbish is this. अब जाके समझ में आया what was that rubbish. तो एक्चुअली rubbish क्या होता था, वही जो दोनों भाई ने मिलकर कचरा फैलाया ना, पेपर पड़े हैं घर में, कपड़े पड़े हैं घर में, कांच पड़ा है, मेटल पड़ा है, लकड़ियां पड़ी हैं, धूल धूल कर दिया पूरा घर को। तो that was rubbish and that's what mom used to say, what rubbish is this. अब जाके समझ में आया है कि भैया rubbish का मतलब क्या होता था। तो ऐसे याद रहेगा, rubbish जो दोनों भाई ने मिलकर कचरा फैलाया था, garbage जो गार्डन से निकला, गार्डन से निकली सब्जियां किचन में आई और किचन से निकला garbage, G for garbage, G for garden, याद रहेगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हो rubbish और garbage में डिफरेंस, दोनों में कंफ्यूज मत होना, ठीक। तो ये तो हो गया आपका refuse. अगला आता है Sewage. Sewage और sullage, Sewage और यहाँ है sullage, Sewage sullage, याद रखना दोनों ही, Sewage भी लिक्विड वेस्ट होता है, sullage भी लिक्विड वेस्ट होता है, मगर Sewage वो होता है जिसमें एक्सक्रीटा, ह्यूमन एक्सक्रीटा या पॉटी होती है।
जबकि सुलेज वो होता है जिसमें वो भी लिक्विड वेस्ट ही होता है, मगर सुलेज वो लिक्विड वेस्ट होता है जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता है। समझे? अब इसको याद कैसे करेंगे? तो देखो Sewage, Sewage, तो Sewage में देखो आता है ई, ई फॉर एक्सक्रीटा, समझ गए? ई फॉर एक्सक्रीटा। सुलेज में नहीं आता है ई, देखोगे तो एस यू है वो, है ना, S U L L A G E, शायद सही स्पेलिंग हो। तो Sewage सुलेज, तो ई किसमें आ रहा है? ई आ रहा है Sewage में, तो E for excreta, human excreta जिस पानी में होता है उसको कहते हैं Sewage. इसमें सुलेज में देखो ई नहीं आ रहा है ना, तो यानी कि वो वेस्ट वाटर जिसमें ह्यूमन एक्सक्रीटा नहीं होता है उसको कहते हैं सुलेज, वो वेस्ट वाटर जिसमें ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है उसको कहते हैं Sewage. याद रहेगा? ऐसे याद करोगे तो याद रहेगा। ये देखो, अगर आप देखो तो Sewage में ई आ रहा है, ई फॉर एक्सक्रीटा, जबकि सुलेज देखो, सुलेज में यू आ रहा है, मतलब कि सुलेज में एक्सक्रीटा नहीं है, विदाउट एक्सक्रीटा। याद रहेगा? ये कंफ्यूजन सबसे पहले ही खत्म कर लेना, जिससे कि बाद में जाके कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि ना जब तुम होम विजिट्स पे जाते हो पीएसएम वगैरह में, तो उसमें पूछते हैं कि Sewage disposal कैसा था, सुलेज डिस्पोजल कैसा था वाइवा में, तो तुमको एक्चुअली वो जानना चाहते हैं कि तुमको Sewage और सुलेज में फर्क पता है कि नहीं। तो I guess कि अब तुमको पता है। चलो Sewage पढ़ते हैं। तो Sewage क्या होता है? Sewage लिक्विड वेस्ट होता है जो जिसमें कि एक्सक्रीटा होता है, ठीक है। अब Sewage के कॉम्पोजिशन में क्या-क्या चीजें होती हैं, तो देखो लिक्विड वेस्ट है तो 99.9% तो उसमें पानी ही होगा, वाटर होगा, और सिर्फ करीब 0.1% सॉलिड होता है। अब इसमें ऑर्गेनिक भी हो सकते हैं और इनऑर्गेनिक चीजें भी हो सकती हैं, ठीक है। तो Sewage के कॉम्पोजिशन। अब Sewage को डिस्पोज ऑफ करने के लिए ये आपको एमसीक्यू कई बार आया है कि Sewage ग्राउंड वाटर जो होता है उसको डिस्पोज ऑफ करने के लिए कौन सी प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं, तो हम एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं। Sewage disposal के लिए हम एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं। इसका अभी सिर्फ नाम याद कर लो, हम इसको अलग से देखेंगे, पर अभी इस टॉपिक में तो सिर्फ नाम याद करो, एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस Sewage के डिस्पोजल के लिए हम इस्तेमाल करते हैं या Sewage ट्रीटमेंट में हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक। तो ये आपको शब्द पता होना चाहिए। शब्द से बात करें तो एक और शब्द आपको पता होना चाहिए, that is dryweatherflow क्या होता है। dryweatherflow क्या होता है, ये वाइवा में कई बार पूछते हैं। तो ना dryweatherflow का मतलब होता है कितना Sewage एक दिन में किसी जगह के Sewage सिस्टम से निकला। बस कितना Sewage या वेस्ट वाटर, लिक्विड वेस्ट जिसमें कि एक्सक्रीटा है, एक दिन में किसी एक Sewage सिस्टम से निकला। ये देखो, ये ऐसे आपने देखे होंगे ना, Sewage सिस्टम देखे होंगे या गटर के पाइप्स देखे होंगे, उसमें से ये देखो यहाँ से क्या बहता रहता है, ये बहता रहता है आपका Sewage. तो 24 घंटे में या एक दिन में निकलने वाला Sewage, एक दिन में कितना Sewage Sewage सिस्टम से फ्लो हुआ, that is dryweatherflow. Simple, समझ में आ जाएगा। dryweatherflow का मतलब क्या है कि कितना Sewage 24 घंटे में या एक दिन में Sewage सिस्टम से गुजरा या बहा या फ्लो हुआ, उसको कहते हैं dryweatherflow. अब ना वाइवा में कुछ भी बोल देते, कुछ भी बत्ती देते रहते हो, dryweatherflow का मतलब होता है, तुमको एक्चुअली ये तो याद रहता है कि यार dryweatherflow हमने Sewage में पढ़ा था, ये तो तुम्हारी अच्छाई है। तुम्हारी बुराई क्या होती है? तुम्हारी बुराई होती है कि तुमने उसके आगे की चीज याद नहीं की होती है, समझी नहीं होती है। dryweatherflow को क्या बोल देते हैं आ, कि मैडम वो जो Sewage है ना उसमें कितने ड्राई वेदर, वेदर से कंफ्यूज हो जाते हो, फेदर में तो बोल जाती हो कि मैडम आ, कितने चिड़िया के पंख या ड्राई सब्सटेंस कितना बहा Sewage में, या तो ऐसे जवाब दे देते हो, या पता है एक और बहुत बहुत एक तरफा जवाब देते हो, क्या बोलते हो कि मैडम ड्राई सीजन में या ड्राई वेदर में कितना Sewage फ्लो हुआ किसी जगह से, उसको कहते हैं dryweatherflow. दादा ऐसा नहीं है, किसी भी सीजन में, किसी भी सीजन में एक Sewage सिस्टम से 24 घंटे में कितना Sewage गुजरा उसको कहते हैं dryweatherflow. याद रखना, कुछ भी पटकी नहीं देना, अपने मन से बत्ती मत दे देना कि dryweatherflow लिखा है तो ये होगा। कभी-कभी चीजों का मतलब अलग भी होता है। तो ये होता है dryweatherflow का मतलब, इसको याद रखना वाइवा और एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज। मैंने कहा ना जो भी अजीब से शब्द होते हैं ना उनको ज्यादातर मैं पिंक कलर से मार्क करता हूँ। तो जो पिंक कलर वाले होते हैं ना उनको अलग से याद रखा करो वाइवा या एमसीक्यू के लिए। ये ऐसे शब्द आ जाते हैं, एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस क्या होती है या कहाँ यूज होती है, dryweatherflow क्या होता है। कोई बहुत बड़ी चीजें नहीं है, समझ लो चीजों को, कोरिलेट कर लो तो याद रहेगा। अब यहाँ पे कैसे कोरिलेट करेंगे, तो जो मैं याद करता हूँ that is D for dryweatherflow और डी फॉर दिन। तो एक दिन में कितना Sewage गुजरा Sewage सिस्टम से, उसको कहते हैं D for dryweatherflow. याद रहेगा? तो डी फॉर दिन और D for dryweatherflow. तो एक दिन में कितना Sewage गुजरा Sewage सिस्टम से, उसको कहते हैं dryweatherflow. याद रहेगा? ऐसे आप याद रख सकते हो, D for dryweatherflow और डी फॉर दिन। ठीक, तो ये तो हो गया आपका dryweatherflow. अब हमने कहा कि Sewage कैसा है, कोई बोले ना आपसे कि भाई वहाँ का Sewage कैसा है और वहाँ का Sewage कैसा है, तो एक्चुअली इसका मतलब क्या होता है? एक्चुअली इसका मतलब होता है उस Sewage की स्ट्रेंथ कितनी है। अलग-अलग जगहों के Sewage अलग-अलग तरह के होते हैं, तो किसी जगह की Sewage की स्ट्रेंथ को अगर आपको बताना है, ये किस तरह का Sewage है ये बताना है, या उसमें कितना ऑर्गेनिक मैटर है ये सब बताना है, या कितने सस्पेंडेड सॉलिड्स हैं ये सब बताना है, तो हम मुख्यतः तीन चीजों का इस्तेमाल करते हैं इनको दर्शाने के लिए या स्ट्रेंथ ऑफ Sewage को एक्सप्रेस करने के लिए। वो तीन चीजें क्या होती हैं? पहली होती है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, दूसरी होती है केमिकल ऑक्सीजन डिमांड और तीसरी होती है सस्पेंडेड सॉलिड्स। ये तीन चीजें जो आपको याद रखने हैं नाम, कि भैया Sewage की स्ट्रेंथ को बताने के लिए मुख्यतः तीन नाम, that is biological oxygen demand, chemical oxygen demand और सस्पेंडेड सॉलिड्स। ये तीन चीजें। अब समझते हैं भाई कि बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड या जिसका शॉर्ट फॉर्म बीओडी कहते हैं, उसका मतलब क्या होता है। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड का मतलब होता है किसी भी Sewage के जो किसी भी Sewage में जो ऑर्गेनिक मैटर है उसको एरोबिकली डिस्ट्रक्ट करने के लिए हमको कितनी ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, वो होता है उस Sewage की बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। अब ये biological I mean aerobically destruct करने के लिए हमको लिविंग ऑर्गेनिज्म की जरूरत पड़ती है, ये सब तो ठीक है। अगर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड की बात करें तो हम क्या कहेंगे, कोई भी Sewage को के ऑर्गेनिक मैटर को, कोई भी Sewage जिसमें ऑर्गेनिक मैटर सभी Sewage में होता है, तो Sewage में कितना ऑर्गेनिक मैटर है उसको एरोबिकली अगर लिविंग ऑर्गेनिजम्स को डिस्ट्रक्ट करना है तो उन लिविंग ऑर्गेनिजम्स को कितनी ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, वो होती है उसकी बायोलॉजिकली ऑक्सीजन डिमांड या बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। अब बट ऑब्वियसली जितना ज्यादा ऑर्गेनिक कंटेंट उतनी ज्यादा ऑक्सीजन डिमांड। तो एक्चुअली ये बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बहुत अच्छा इंडिकेटर होती है कि किसी भी Sewage में कितना ऑर्गेनिक कंटेंट है। भाई देखो, ज्यादा ऑर्गेनिक कंटेंट होगा तो ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत होगी उसको एरोबिकली डिस्ट्रक्ट करने के लिए, तो उसकी ऑक्सीजन डिमांड ज्यादा होगी। कम ऑक्सीजन कंटेंट होगा तो कम ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी उसको एरोबिकली डिस्ट्रक्ट करने के लिए। समझ गए? और एरोबिकली डिस्ट्रक्ट करना ये तो यार तुमको पता है कि एरोबिक में ऑक्सीजन की जरूरत होती है, एनारोबिक में नहीं होती है, तो एरोबिक डिस्ट्रक्शन करने के लिए। ओके, तो क्या समझ में आया हमको बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड से? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड से हमको ये पता चलता है कि भैया कितना ऑर्गेनिक कंटेंट है उस Sewage में, क्योंकि अगर उसकी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड ज्यादा होगी यानी कि उसमें ज्यादा ऑर्गेनिक कंटेंट होगा जिसको आपको एरोबिकली डिस्ट्रक्ट करना है। ठीक, समझ गए बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड कि भाई एक Sewage के में प्रेजेंट ऑर्गेनिक मैटर को एरोबिकली डिस्ट्रक्ट करने के लिए कितनी ऑक्सीजन की जरूरत होगी लिविंग ऑर्गेनिज्म को, वो होती है उसकी ऑक्सीजन डिमांड। समझ गए? अब ना कहते हैं कभी-कभी कि यार ये स्ट्रॉन्ग Sewage है, ये वीक Sewage है, depending on the biological oxygen demand कब कहेंगे कि ये स्ट्रॉन्ग Sewage है और कब कहेंगे कि ये वीक Sewage है। तो अगर किसी Sewage की बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड 300 से ज्यादा है तब कहेंगे कि ये स्ट्रॉन्ग Sewage है, और अगर किसी Sewage की बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड 100 से कम है तो उसको कहेंगे कि ये वीक Sewage है। समझ गए? तो याद रखना बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड पे भी कभी-कभी आपको अलग से वेरी शॉर्ट नोट आ सकता है, तो इसको भी याद रखना। तो ये तो हो गई आपकी biological oxygen demand. Chemical oxygen demand नाम की भी चीज होती है जिसको कहते हैं सीओडी। तो भाई साहब ये वो सीओडी नहीं है कि कॉल ऑफ ड्यूटी वाला सीओडी कि इसमें सेंट्री गन है, चॉपर है, एनिमी ड्रोन है, ये सब वो सीओडी नहीं है ये कि भाई वहाँ शुरू हो गए सपनों के शहर में चले गए तुम। तो ये वो वाला सीओडी नहीं जिसमें ओएसएस वगैरह है या मियामी स्ट्राइक है। ये सीओडी का मतलब होता है केमिकल ऑक्सीजन डिमांड। वापस आ जाओ गेमिंग से, हम पढ़ाई कर रहे हैं। तो केमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होता है? केमिकल ऑक्सीजन डिमांड का मतलब होता है कि भाई फिर वही है कि एक Sewage में कितना ऑर्गेनिक मैटर ऐसा है जिसका केमिकल ऑक्सीडेशन किया जा सकता है केमिकल ऑक्सीडाइजर की मदद से। सिंपल।
क्या केमिकल ऑक्सीजन डिमांड का मतलब क्या होता है कि एक Sewage में कितना ऑर्गेनिक मैटर ऐसा है जिसको जो कि ससेप्टेबल है केमिकल ऑक्सीडेशन के लिए केमिकल ऑक्सीडाइजर्स की मदद से। समझ गए? तो उसको कहते हैं केमिकल ऑक्सीजन डिमांड। अब भाई ये केमिकल ऑक्सीजन डिमांड निकालने के लिए सबसे बेस्ट कौन सा होता है केमिकल ऑक्सीजन डिमांड को एस्टिमेट करने के लिए? पोटेशियम डाइक्रोमेट सबसे अच्छा कहा जाता है केमिकल ऑक्सीजन डिमांड को एस्टिमेट करने के लिए या निकालने के लिए, पोटेशियम डाइक्रोमेट। ठीक है, तो ये डाइक्रोमेट शब्द याद रखना, इसका हम इस्तेमाल करेंगे अभी आगे। ठीक, उसके बाद और दूसरी चीज एक एमसीक्यू मिला था कि भैया किसी वेस्ट वाटर में या किसी लिक्विड वेस्ट में जिसमें कि टॉक्सिक सब्सटेंस है उसका ऑर्गेनिक लोड निकालने के लिए भी हम केमिकल ऑक्सीजन डिमांड को मदद लेते हैं। ये केमिकल ऑक्सीजन डिमांड की मदद से भी हम ये निकाल सकते हैं कि भाई उस वेस्ट वाटर का ऑर्गेनिक लोड कितना है। समझ गए? वही जो हमने पहले कहा था कि भैया देखो ज्यादा ऑर्गेनिक मैटर होगा तो ज्यादा केमिकल ऑक्सीजन डिमांड होगी, तो वही ऑर्गेनिक लोड निकाल रहे हैं हम उससे। समझ गए? तो ये हो गया आपका second, that is chemical oxygen demand या सीओडी। उसके बाद तीसरा तरीका जिससे हम स्ट्रेंथ निकाल सकते हैं किसी Sewage की, वो होता है सस्पेंडेड सॉलिड्स की। भैया उसमें कितने सॉलिड का अमाउंट, उस वेस्ट वाटर में सॉलिड का अमाउंट कितना है, उसको कहते हैं सस्पेंडेड सॉलिड्स। और फिर वही कि ज्यादा सस्पेंडेड सॉलिड्स हैं या कम सस्पेंडेड सॉलिड्स हैं, उस बेसिस पे हम कहते हैं कि ये स्ट्रॉन्ग Sewage है या वीक Sewage है। तो स्ट्रॉन्ग Sewage कब कहेंगे? जब सस्पेंडेड सॉलिड्स 500 से ज्यादा होंगी। वीक Sewage कब कहेंगे? जब सस्पेंडेड सॉलिड 100 से कम होंगी। समझ गए? तो ऐसे आप याद कर सकते हो तीन चीजों को। पर कंफ्यूजन कहाँ होता है? कंफ्यूजन ना इन दोनों में होता है कि भैया देखो यहाँ भी स्ट्रॉन्ग Sewage वीक Sewage है, यहाँ भी स्ट्रॉन्ग Sewage वीक Sewage है, एक बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड का है और एक सस्पेंडेड सॉलिड का है। अब इसको याद कैसे करें? तो देखो क्योंकि कंफ्यूजन होता है, आप कई बार बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड का स्ट्रॉन्ग Sewage सस्पेंडेड सॉलिड वाला बोल देते हो और सस्पेंडेड सॉलिड वाला स्ट्रॉन्ग Sewage बायोलॉजिकल में बोल देते हो, तो कंफ्यूज नहीं होना। कैसे याद करना है मैं बताता हूँ। देखो दोनों में ही बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड हो चाहे सस्पेंडेड सॉलिड हो, दोनों में ही वीक Sewage जो है वो तो 100 से कम में ही कहेंगे। 100 से कम है अगर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड या सस्पेंडेड सॉलिड तो हम वीक Sewage कहेंगे। तो वीक Sewage का तो फंडा ही खत्म भाई। वीक Sewage जो है वो कब कहेंगे? वीक Sewage कहेंगे कि जब 100 से कम हो, चाहे बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड चाहे सस्पेंडेड सॉलिड, दोनों में ही 100 से कम है मतलब वीक Sewage है, खत्म हो गई बात। समझ गए? ये याद रहेगा, वीक Sewage 100 से कम, खत्म।
अब स्ट्रॉन्ग Sewage में फर्क आता है। स्ट्रॉन्ग Sewage में बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड में 300 से ज्यादा और सस्पेंडेड सॉलिड में 500 से ज्यादा। ये कैसे याद रखेंगे? तो देखो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जो है, इसमें आप जो बी है इसको तोड़ दो तो ये ऐसा हो जाएगा, हो जाएगा। तो ये क्या निकल आया आपका 3। तो 300 से ज्यादा अगर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड होती है तब उसको स्ट्रॉन्ग Sewage कहते हैं। समझ गए? फिर से बता रहा हूँ, ये आपका बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड का जो बी है इसको तोड़ दो तो आपको 3 निकल आएगा, तो 3 फॉर 300, तो 300 ग्राम पर लीटर से ज्यादा अगर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड होती है तब उसको स्ट्रॉन्ग Sewage कहते हैं। तो उस बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड का तो आपको स्ट्रॉन्ग Sewage बी से 3 निकल आया तो 300। सस्पेंडेड सॉलिड का कैसे याद करेंगे? तो सस्पेंडेड सॉलिड, तो ये देखो एस किसके जैसा दिख रहा है, एस दिख रहा है आपको 5 के जैसा, तो 500 मिलीग्राम पर लीटर से ज्यादा अगर सस्पेंडेड सॉलिड होता है तो उसको स्ट्रॉन्ग Sewage कहते हैं। सिंपल, याद रहेगा। तो यहाँ देखो सस्पेंडेड सॉलिड का एस जो है वो 5 के जैसा दिखता है तो 500 हो गया। समझ गए? ऐसे याद कर सकते हो सस्पेंडेड सॉलिड्स का 500 और बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड का 300 याद रहेगा। अब एक और चीज याद रखने वाली चीज जो है वो है, आप कई बार भूल जाते हो पोटेशियम डाइक्रोमेट। तो डाइक्रोमेट केमिकल ऑक्सीजन डिमांड का बेस्ट के एस्टिमेशन के लिए यूज किया जाता है। तो इसको याद कैसे करेंगे? केमिकल ऑक्सीजन डिमांड है ना, तो ये क्या है, सीओ को और डी, डी से आ जाएगा डाई और सीओ से आ जाएगा को, क्रो, तो डाइक्रोमेट, को डाई, को और डी, तो को से क्रोमेट, डी से डाई, तो डाइक्रोमेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट। तो सीओ और डी से, डी से डाई हो जाएगा, सीओ से को हो जाएगा, तो डाइक्रोमेट यानी कि पोटेशियम डाइक्रोमेट सीओडी यानी कि केमिकल ऑक्सीजन डिमांड के एस्टिमेशन में यूज करते हैं। बन जाएगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हो। ठीक, तो Sewage बहुत अच्छे से करना क्योंकि इस पे आपको कई बार अलग से शॉर्ट नोट आ जाता है, तो आपको ये सारी चीजों के बारे में पता होना चाहिए। और अगर आप देख सकते हो अंडरलाइन पार्ट इतने सारे हैं, यानी कि इतने सारे एमसीक्यूज आए हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस वाइवा में पूछे जाते हैं। ठीक, तो Sewage को बहुत अच्छे से करना। फिर आता है Sullage. तो हमने कहा ही था भैया देखो Sewage, तो Sewage में ई आता है तो ई फॉर एक्सक्रीटा होता है, तो वो लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा होता है उसको Sewage. तो Sullage में ई आ रहा है क्या? नहीं, तो वो लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता है उसको कहते हैं Sullage. समझ गए? तो Sullage क्या होता है? वो लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता है। तो घरों में ये Sullage कहाँ कहाँ से निकल सकता है? अब डोमेस्टिक प्रोसेस में घर में बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जिससे कि लिक्विड वेस्ट निकलता है और उसमें एक्सक्रीटा नहीं होता। किचन में, बाथरूम, किचन में आप बर्तन साफ कर रहे हो या सब्जियाँ साफ कर रहे हो तो उससे निकलने वाला लिक्विड जो होता है, लिक्विड वेस्ट, उसको कहते हैं Sullage. कपड़े वगैरह आप धो रहे हो उससे निकलने वाला लिक्विड वेस्ट, या आप नहा रहे हो उससे निकलने वाला लिक्विड वेस्ट, ये सभी क्या होते हैं? ये सभी को Sullage कहते हैं। बहुत सिंपल सी भाषा में याद रखना है। तो वो लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता है उस लिक्विड वेस्ट को Sullage कहते हैं। सिंपल, याद रहेगा। ठीक, अगला एक अजीब सा शब्द आपको मिलेगा, litter. ये वो लीटर नहीं है पानी वाला, ठीक है, litter है, litter. Litter का मतलब होता है कचरा जो कि गलत जगह पे गलत तरीके से फेंका गया है या अनलॉफुल एक्शन। मतलब देखो, आपने कचड़ों के लिए डस्टबिन लगाए हुए हैं, गीला कचरा सूखा कचरा के लिए ग्रीन और ब्लू डस्टबिन किया हुआ है। इसको मैंने याद करने का तरीका बताया था, G for green, G for गीला कचरा। तो ये गीला कचरा सूखा के लिए आपको डस्टबिन दिखते हैं, पर आप लोग क्या करते हो, आप लोग नहीं, बहुत सारे लोग करते हैं कि ये कहीं भी कचरा फेंक दिया, अनलॉफुल तरीके से कहीं भी कचरा फेंक दो, कचड़े के डिब्बे के बाजू में ही कचड़े कचड़े का पूरी खदान लगी हुई है, तो उसी को कहते हैं litter. गलत तरीके से फेंका गया कचरा उसको कहते हैं litter. ठीक, तो litter क्या होता है? Waste disposed in wrong place by unlawful action. गलत जगह पे गलत तरीके से फेंका गया कचरा उसको litter कहते हैं। समझ गए? अब इसको याद कैसे करेंगे? तो फिर वही, यहाँ पे क्या है हमको अनलॉफुल, ठीक है, अनलॉफुल मतलब कानूनन रूप से गलत तरीके से फेंका गया कचरा। तो law, L for law, L for litter, याद रहेगा, L for law, L for litter. तो अनलॉफुल तरीके से गलत जगह पे फेंका हुआ कचरा litter होता है। L for law, L for litter, याद रहेगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हो litter भी। ठीक, तो ये हो गया हमारा अलग-अलग तरह के वेस्ट, कितने तरह के वेस्ट होते हैं उनको हमने समझ लिया। अब इनको डिस्पोज ऑफ कैसे करेंगे या refuse जो निकलता है घरों से उनको डिस्पोज कैसे करेंगे, ये भी पता होना चाहिए। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कौन-कौन सी मेथड्स होती हैं refuse को डिस्पोज ऑफ करने की।
तो एक तो होती है इनसैनिटरी मेथड और एक होती है सैनिटरी मेथड। इनसैनिटरी मेथड मतलब ऐसे ही कैसे भी कचड़े को बस घरों से फेंकना है, गंदगी मेंटेन करके रखती है, साफ सफाई इसमें मेंटेन नहीं की जाती इनसैनिटरी मेथड। सैनिटरी का मतलब ही साफ सफाई होती है। सैनिटरी मेथड का मतलब होता है साफ सफाई से कचड़े को डिस्पोज ऑफ करना। इनसैनिटरी मेथड का मतलब होता है कचड़े को बस डिस्पोज ऑफ करना, साफ सफाई का ध्यान यान हमको नहीं रखना, ठीक। तो इनसैनिटरी मेथड में चार नाम, hogfeeding, stalking, salvaging और dumping. ये क्या होता है इनको हम समझेंगे, अभी सिर्फ नाम याद करना है, hogfeeding, stalking, salvaging और dumping. जबकि जो सैनिटरी मेथड होती है वो मतलब कि साफ सफाई से refuse को डिस्पोज ऑफ करना, उसमें यूज करते हैं हम composting, sanitarylandfill और इंसिनरेशन। Composting, sanitarylandfill और इंसिनरेशन। अब composting भी दो तरह की होती है, बैंगलोर मेथड, इंदौर मेथड, ये भी हम समझेंगे क्या होती है। sanitarylandfill भी तीन तरह की होती है, ramp method, area method, trench method, इनके पास नाम पता होने चाहिए। इनफैक्ट sanitarylandfill को हम कंट्रोल टिपिंग भी कहते हैं। तो एटलीस्ट इन सब के नाम पता होने चाहिए सबसे पहले तो, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या किया, refuse डिस्पोजल की मेथड कौन सी है, तो दो तरह से है, इनसैनिटरी मेथड और सैनिटरी मेथड। इनसैनिटरी मेथड साफ सफाई का ध्यान नहीं रख रहा, सिर्फ डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं हमें, hogfeeding, stalking, salvaging और dumping. सैनिटरी मेथड में मुख्यतः तीन नाम है, साफ सफाई से जो डिस्पोज ऑफ करोगे refuse को, तो तीन कौन कौन से हैं, composting, sanitarylandfill और इंसिनरेशन, ठीक। तो पहले तो नाम याद कर लिया हमने। अब कि भैया ये होती क्या क्या है, तो भाई इनसैनिटरी मेथड मतलब कि जिसमें साफ सफाई का ध्यान नहीं रख रहे हैं, बस डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं कचड़े को। तो पहली होती है hogfeeding. hogfeeding में क्या होता है, घरों से निकलने वाला कचरा आप पिग्स को या सुअर को खिला दो, खत्म, दैट इज hogfeeding. ये देखो, ये घरों से जितना भी कचरा निकला है, garbage आर्बेज, ये सब कुछ, अ, पिग्स को खिला दो, ठीक है, तो दैट इज hogfeeding. तो इसको याद कैसे करेंगे, देखो हॉग में भी जी आ रहा है और पिग्स में भी जी आ रहा है, तो hogfeeding क्या होती है, refuse को आप पिग्स को खिला दो, दैट इज hogfeeding, ठीक। उसके बाद आता है आपका की stalking क्या होती है। हमने याद किया था ना, ये देखो यहाँ पे आपको दिख भी रहा है, ये क्या है, ये सब garbage है। और हमने पढ़ा था कि garbage किसका टाइप होता है, garbage refuse का टाइप होता है, याद है। ये देखो हमने यहाँ पे पढ़ा था कि भाई ये जो garbage है ये refuse का टाइप होता है, तो वही यहाँ पे किया जा रहा है, है ना। ये देखो garbage को पिग्स को खिला दिया, यानी refuse को पिग्स को खिला दिया, दैट इज hogfeeding. अगला होता है stalking. stalking में क्या करते हैं हम, जो घरों से निकलने वाला कचरा होता है या refuse होता है उसको काउडंग या गाय के गोबर के साथ मिलाते हैं और फिर उसको पाइल अप करके ऐसे कंडे या केक्स बना लेते हैं। देख रहे हैं ये कंडे जो होते हैं ना, ये रूरल एरियाज में घरों में फ्यूल्स के जैसे इस्तेमाल करते हैं खाना वगैरह पकाने के लिए और आग जलाने के लिए इन कंडों का इस्तेमाल किया जाता है या काउडंग का इस्तेमाल किया जाता है, तो इसको कहते हैं stalking. तीसरा होता है salvaging. salvaging क्या होता है, जो refuse डंप्स होते हैं ना, जहां सारा कचरा फेंक दिया गया है, उन refuse को हम स्क्रीन करते हैं और उनसे ऐसी चीजों को निकाल के अलग कर सकते कर लेते हैं जिनको रीयूज किया जा सकता है। इसको कहते हैं salvaging. कुछ इस तरह से आपने देखा होगा ना, कचड़े बीनने वाले लोग आपको दिखते हैं, लोग दिखते हैं, कई बार बुरा भी देखने मिलता है, कुछ कुछ बच्चे भी दिख जाते हैं आपको salvaging किड्स। तो salvaging क्या होता है, कचड़े में से उन चीजों को स्क्रीन करके निकालना जो कि फिर से रीयूज की जा सकती हो। ठीक है, तो that is salvaging. In fact salvage का मतलब ही होता है बचाना। तो हमने बची कुची चीजों से refuse में से ऐसी चीजें बचा के निकाल ली जिनको फिर से हम रीयूज कर सकते हैं, that is salvaging. समझ गए? तो ये होता है तीसरा टाइप की इंसेंट्री मेथड। चौथी होती है dumping, कि भैया ओपनली आपने कचड़े को डंप कर दिया कहीं ले जाके। आपने देखा होगा शहरों के बाहर dumping ग्राउंड होते हैं, वहां पे शहर के ऐसे डंपर्स में भर के कचड़े लाते हैं और ओपनली डंप कर दिया जाता है। मेथड है ये refuse disposal की, लेकिन कैसी मेथड है ये? इनसैनिटरी मेथड है, साफ सफाई मेंटेन नहीं की, बस refuse को डिस्पोज ऑफ कर दिया। तो ये हो गई अगली मेथड refuse disposal में insanitary method, that is dumping. समझ गए? तो ये चारों के नाम और क्या होता है ये पता होना चाहिए इंसेनिटरी मेथड्स में। अब आती है सैनिटरी मेथड्स। तो सैनिटरी मेथड्स में सबसे पहले आती है composting. Composting में हम क्या करते हैं? Composting में हम refuse लेते हैं और नाइट सॉइल या एक्सक्रीटा लेते हैं और इनको एक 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 लेयर में जमाते जाते हैं कि भैया पहले हमने refuse डाला, उसके बाद नाइट सॉइल डाला, फिर refuse डाला, फिर नाइट सॉइल डाला, ऐसे। तो इस याद रखना, इसमें composting में ये कोई सेफ मेथड नहीं होती है डिस्पोज ऑफ करने की, मगर अगर आपको वहां की मिट्टी की क्वालिटी अच्छी करनी है, खाद वगैरह बनानी है, तब हम ये composting मेथड का इस्तेमाल करते हैं। ये आप कब कर सकते हो?
ये आप तब कर सकते हो जब आपके पास बहुत ज्यादा जमीन अगर आपके पास खाली पड़ी हुई है, तब तो ये बेस्ट मेथड होती है Sewage और refuse disposal की Composting. जब आपके पास बहुत सारी जगह पड़ी है तब, मगर अगर ज्यादा जगह नहीं है तब उतनी अच्छी नहीं है, तो आपके पास अच्छी खासी जगह होनी चाहिए। अब जो Composting होती है मुख्यतः दो तरह की होती है, बेंगलोर मेथड और इंदौर मेथड। दोनों शहरों के नाम है बेंगलोर और इंदौर, मगर दोनों में फर्क क्या है? दोनों में फर्क ये है, बेंगलोर मेथड में एनारोबिक फर्मेंटेशन होता है, जबकि इंदौर मेथड में एरोबिक प्रोसेस के थ्रू डिस्ट्रक्शन किया जाता है। ठीक, तो बेंगलोर मेथड में एनारोबिक और इंदौर मेथड में एरोबिक। अब बेंगलोर मेथड में करते क्या है, देखो आपने गड्ढा खोदा, उसके बाद उसमें refuse डालते हो, नॉइट सेल डालते हो। कैसे डालते हो? तो ये देखो आपने गड्ढा खोदा, तो पहले तो आप थ्री इज टू वन के रेशियो में डालना है, तो आपने refuse की एक दो तीन लेयर डाली, उसके बाद एक लेयर नाइट सॉइल की डाल दी, फिर refuse की एक दो तीन लेयर डाली, फिर एक लेयर नाइट सॉइल की डाल दी, फिर refuse की एक दो तीन लेयर डाली और फिर ऐसा पाइल अप बना लिया। तो ये देखो ये पाइल दिख रहा है तुमको पूरा। तो ऊपर की लेयर कौन सी है? ऊपर की लेयर आपकी refuse है और सबसे नीचे वाली लेयर भी आपकी refuse है। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि टॉप मोस्ट लेयर और लोअर मोस्ट लेयर refuse की होनी चाहिए। समझ गए? तो क्या करते हो, गड्ढा खोदा, थ्री इज टू वन के रेशियो में आपने refuse और एक्सक्रीटा या नाइट सॉइल को भरते जाते हो। तीन लेयर refuse की, एक लेयर नाइट सॉइल की, तीन लेयर refuse की, एक लेयर नाइट सॉइल की। कब तक? जब तक पूरा गड्ढा भर नहीं जाता। टॉप मोस्ट लेयर और लोअर मोस्ट लेयर refuse की होनी चाहिए। ठीक, अब सवाल यह है कि कंफ्यूजन किसमें होता है? इसमें कंफ्यूजन होता है कौन सी एनारोबिक है और कौन सी एरोबिक है, इसमें कंफ्यूजन हो जाता है। तो कई बार आप बोल देते हो कि एनारोबिक इंदौर मेथड है, नहीं नहीं नहीं, एनारोबिक तो बेंगलोर मेथड है। याद कैसे करेंगे? तो भैया देखो, याद करने के लिए P A N G L O R E Bangalore, तो बेंगलोर में ही देखो ए एन आ रहा है, A N stands for anaerobic respiration, समझ गए? तो ये यहाँ पे लिखा है, देखो ए एन आ रहा है तो A N stands for anaerobic fermentation, तो ए एन एनारोबिक। इंदौर में ए एन नहीं आ रहा, देखो तुम इंदौर में ए एन नहीं आ रहा है, इसलिए ये एरोबिक प्रोसेस हो जाएगी, और बेंगलोर में ए एन आ रहा है तो ये एनारोबिक प्रोसेस हो जाएगी।
याद रहेगा, ऐसे याद कर सकते हो, ऐसे में कंफ्यूजन नहीं होगा। Bangalore anaerobic process, Indore aerobic process, याद रहेगा। तो इस तरह से आप Composting को याद रख सकते हो। अलग से इस पे वाइवा में और पूछा जाता है और एमसीक्यू भी आते हैं। तो ये तो हो गई पहली sanitary method. Second sanitary method होती है sanitarylandfill की भैया आपने अच्छे से आ, कचड़े को कहीं पे भर के उसको सील पैक कर दिया, यानी कंट्रोल्ड टिपिंग भी कहते हैं इसको। इसमें करते क्या है, इसमें ना जो refuse होता है उसको अच्छे से सुखाते हैं, उसके बाद उसको अच्छे से कंडेंस करते हैं, उसके बाद उसको गड्ढा करके मिट्टी के साथ मिला के भर देते हैं मैकेनिकल कंप्रेशन से। देखो जैसे कि ये गड्ढा किया, उसमें अपने एक लेयर बिठाई अर्थ की या सॉइल की, उसके बाद एक लेयर बिठाई ड्राई और कंडेंस refuse की, फिर अर्थ की या सॉइल की, फिर ड्राई और कंडेंस refuse की। उसके बाद आपने क्या किया, मैकेनिकली ऊपर से कंप्रेस करते हैं, कंप्रेस कर करके कर करके एकदम ऐसा भर देते हैं और फिर ऊपर से सील पैक कर देते हैं सीमेंट वगैरह की मदद से। ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है बड़ा सा गड्ढा किया गया था, गड्ढे में पहले पूरा अर्थ भरी, फिर refuse भरा, फिर अर्थ भरी, अलग अलग लेयर्स भरी, उनके बाद उनको कंप्रेस किया गया और ऊपर से देखो एकदम सीमेंटेड तरीके से सील पैक कर दिया है। ये होता है sanitarylandfill, ठीक है। इसमें एक्सपोजर नहीं होगा कचड़े का किसी और को, समझे। तो दैट इज sanitarylandfill, समझ गए। अब आ, ये भी एक्चुअली मुख्यतः तीन तरह की होती हैं। कौन कौन सी तीन तरह होती हैं इनमें? रैंप मेथड होती है, एरिया मेथड होती है, ट्रेंच मेथड होती है। एटलीस्ट इनके नाम बस याद कर लो, रैंप मेथड, एरिया मेथड और ट्रेंच मेथड, ठीक है। तो कैसे याद करोगे? तो चूहे देखे तुम लोग ने, एकदम गंदगी गंदगी में रहते हैं, एकदम वहां जहाँ पे Sewage वीवेज होता है वहां घूमते रहते हैं, जहाँ बहुत कचरा होता है वहां, तो इनसैनिटरी होते हैं। लेकिन घरों में कैसे चूहे होते हैं? एकदम साफ सफाई वाले सफेद रंग के सैनिटरी चूहे। तो याद कर लो सैनिटरी रैट। तो sanitarylandfill के लिए तीन चीजों की, R for ramp method, A for area method and T for trench method, sanitary rat. ऐसे याद कर सकते हो आप sanitarylandfill की तीन मेथड्स को, सैनिटरी रैट, ठीक। अब ना ट्रेंच मेथड पे एक अजीब सा एमसीक्यू मेरे को मिला था, पर मिला था, क्या कर सकते हैं कि भैया उसमें पूछा गया था किसी जगह पे अगर दस हजार की पॉपुलेशन है तो एक साल का जो वहां कचरा निकलता है उसको ट्रेंच मेथड से डिस्पोज ऑफ करना है तो कितनी जमीन चाहिए? तो एक एकड़ की जमीन हमको चाहिए दस हजार की पॉपुलेशन जितना कचरा निकालेगी उसको डिस्पोज ऑफ करने के लिए करीब दो मीटर की गहराई में। तो ये एक एमसीक्यू मिला था, तो इसको याद कर लेना।
ट्रेंच मेथड पे, ठीक। तो ये तो हो गया sanitarylandfill. इंसिनरेशन तो यार हमको पता है, जला दो कचड़े को, सबसे सिंपल इंसिनरेशन, कचड़े को जला दो। तो high temperature dry oxidation process होती है। इंसिनरेशन अलग से हमने पढ़ा हुआ है, आप चाहो तो चैनल की प्लेलिस्ट खोल के हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट खोलोगे तो उसमें बायोमेडिकल वेस्ट ट्रीटमेंट की एक टॉपिक है, उसमें आपको मिल जाएगा इंसिनरेशन, अलग से शॉर्ट नोट उस पर आता है, वहाँ जाके पढ़ सकते हो, ठीक। तो ये हो गई आपकी इंसिनरेशन। अच्छा, Composting में भी याद करने के लिए एक बहुत अच्छी चीज मैंने निकाली थी, वो होती थी ना आप लोग की कई बार पोस्टिंग लगती है, कंबाइंड पोस्टिंग लगती है, भाई तू और मैं एक साथ पोस्टिंग पे जा रहे हैं, चलो कंबाइंड पोस्टिंग चलते हैं। तो ऐसे ही Composting को याद कर सकते हो कि भैया ये कंबाइंड पोस्टिंग होती है refuse और नाइट सॉइल की, refuse और नाइट सॉइल की कंबाइंड पोस्टिंग को कहते हैं Composting. यही तो कर रहे थे ना हम, नाइट सॉइल और refuse को एक साथ एक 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 तीन बाय एक की लेयर में भर रहे थे। तो combined posting of refuse and night soil is composting, ऐसे याद कर सकते हो, ठीक, समझ गए। तो इतनी चीजें हैं जो आपको wastedisposal में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूँ सवाल की, तो भैया wastedisposal पे आपको शॉर्ट नोट कई बार पूछ लिया जाता है, और इनफैक्ट इसके अंदर भी कई चीजें जो मैंने बताई शॉर्ट नोट और वेरी शॉर्ट नोट, उस पर भी पूछ लिया जाता है। जैसे कि आपको सीधा सीधा सवाल आ जाता है Sewage पे कि भैया इसका शॉर्ट नोट इसके बारे में बताओ। आपको बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड पे वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है, तो ये भी आपको बताते आना चाहिए। आपको कई बार Composting पे वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है, तो इसको भी आपको बताते आना चाहिए, ठीक। तो ये तो हो गया थ्योरी के सवाल कि भैया थ्योरी में क्या-क्या सवाल पूछे जाते हैं। तो थ्योरी के लिए तो wastedisposal में शॉर्ट नोट और वेरी शॉर्ट नोट आते हैं। वाइवा के लिए अगर मैं बोलूं तो सीधा वाइवा का क्वेश्चन, कितने तरह के वेस्ट होते हैं। तो पहले तो आपको ये सॉलिड वेस्ट में refuse और लिक्विड वेस्ट में Sewage और Sullage बताते आना चाहिए, और फिर litter भी बताते आना चाहिए। फिर वाइवा का अलग क्वेश्चन कि भैया rubbish का मतलब क्या होता है और garbage का मतलब क्या होता है, ये भी वाइवा में पूछा जाता है, तो ये भी आपको बताते आना चाहिए। फिर एक वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भैया Sewage और Sullage में फर्क क्या होता है, तो Sewage वो होता है जिसमें ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है, वो लिक्विड वेस्ट जिसमें ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है। फिर वाइवा में एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई जगह पूछा जाता है और कई बार बच्चों से नहीं बनता है, dryweatherflow क्या होता है, ठीक।
वाइवा में पूछा जाता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होता है और केमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होता है, इनको समझाओ, तो ये भी बताते आना चाहिए। ठीक, उसके बाद वही Sullage और Sewage में डिफरेंस, ये तो वाइवा में पूछा ही जाता है। litter, सीधा सीधा वाइवा क्वेश्चन, litter का मतलब बता दो भाई, खत्म बात, तो ये भी बताते आना चाहिए। और Sullage के एग्जाम्पल्स देते आना चाहिए कि भाई ठीक है लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा नहीं है वो तो ठीक है, पर कहाँ कहाँ से निकलता है, तो किचन, लॉन्ड्री, बाथिंग, ये एग्जाम्पल बताते आपको आना चाहिए। उसके बाद वाइवा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भैया, refuse डिस्पोजल के मेथड्स बता दो, तो सीधा सीधा बोल देते हैं इनसैनिटरी मेथड बताओ पहले और फिर सैनिटरी मेथड बताओ, तो ये भी वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते आना चाहिए। फिर ना वाइवा में आपसे hogfeeding पूछ लेते हैं, क्या होता है ये समझाओ, stalking क्या होता है ये समझाओ, salvaging क्या होता है ये समझाओ। तो याद रखना जो अलग से शब्द होते हैं ना उनको वाइवा में बहुत पूछा जाता है, तो ये समझाते आना चाहिए। ठीक, फिर composting में वाइवा का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भैया बैंगलोर मेथड और इंदौर मेथड में क्या फर्क होता है, तो वही ए एन फॉर बैंगलोर, तो ए एन फॉर एनारोबिक, तो एक में एनारोबिक एक में एरोबिक होती है। और इनफैक्ट composting में क्या करते हैं, तो इंटीग्रेटेड डिस्पोज करते हैं refuse और नाइट सोल, तो कंबाइंड पोस्टिंग ऑफ refuse और नाइट सोल जैसा हमने याद किया था, ये भी वाइवा में पूछा जाता है। sanitarylandfill क्या होता है ये पूछते हैं, कितने तरह का होता है ये पूछते हैं, वाइवा में बताते आना चाहिए। और इंसिनरेशन तो वाइवा में पूछा ही जाता है, तो बताते आना चाहिए कि भैया कचड़े को जला दिया। ठीक, तो ये हो गया आपका वाइवा का क्वेश्चन। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे आपको हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू मुझको ये मिला था कि भैया सॉलिड वेस्ट ह्यूमन एक्सक्रीटा या नाइट सॉइल सॉलिड वेस्ट में नहीं आता है। एक एमसीक्यू आपको rubbish या garbage पे भी आ सकता है, तो इसको याद रखिएगा। उसके अलावा आपको Sewage पे तो बहुत सारे एमसीक्यू आए हैं, तो एक एमसीक्यू तो कईयों बार आया है कि जिसमें एक्सक्रीटा होता है उसको कहते हैं Sewage, इसके कंपोजिशन पे भी एमसीक्यू आया है, एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस पे एमसीक्यू आया है, dryweatherflow पे एमसीक्यू आया है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड पे एमसीक्यू आए हैं कि ये क्या होता है और ये इंडिकेटर होता है ऑक्सीजन कंटेंट का। इसके स्ट्रॉन्ग Sewage पे भी आया है कि कितना बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड होगी कि स्ट्रॉन्ग Sewage बोलेंगे। केमिकल ऑक्सीजन डिमांड पे भी आया है कि ये क्या होता है। प्लस एक एमसीक्यू ये भी आया था कि भैया वेस्ट वाटर का टॉक्सिक सब्सटेंस है तो उसका ऑर्गेनिक लोड निकालने के लिए भी केमिकल ऑक्सीजन डिमांड की जरूरत होती है, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है।
ठीक, उसके अलावा Sullage पे वही कि जिसमें लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता उस पर Sullage कहते हैं, इस पे एमसीक्यू आया है तो इस और इसके एग्जांपल्स पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। ठीक, फिर refuse डिस्पोजल की मेथड्स पे भी आपको एमसीक्यू आया है, उसमें बेंगलोर मेथड पे आया था, कंट्रोल टिपिंग पे आया था और इंसिनरेशन पे आया था। इन सब पे आपको एमसीक्यू आए हुए हैं, तो ये पता होनी चाहिए। ठीक, उसके बाद composting पे भाई साहब कई बार एमसीक्यू आया हुआ है कि ये सेफ मेथड तो नहीं है लेकिन ये सॉइल बिल्डिंग के लिए अच्छी है। पर ये कब अच्छी है? जब आपके पास बहुत सारी जमीन हो। बेंगलोर मेथड में क्या होता है? एनारोबिक। इंदौर मेथड में एरोबिक होता है, इस पे भी आपको एमसीक्यू आ सकता है। कंट्रोल टिपिंग किसको कहते हैं? तो भैया sanitarylandfill को कहते हैं, इस पे भी एमसीक्यू आया है। और मेथड्स ऑफ refuse डिस्पोजल पे भी एमसीक्यू आया है, तो तीन नाम रैंप, एरिया और ट्रेंच मेथड आपको पता होना चाहिए। और ट्रेंच पे भी आपको एक एमसीक्यू आया है कि दस हजार की पॉपुलेशन में एक साल में कितनी जगह, तो करीब एक एकड़। और इंसिनरेशन पे तो एमसीक्यू आया ही हुआ है। बहुत एमसीक्यू आते हैं इस टॉपिक पे, बहुत वाइवा में पूछा जाता है ये टॉपिक, तो इसको तो बहुत अच्छे से पढ़ लेना। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको wastedisposal में पता ही होनी चाहिए। Thank you.